हेलो दोस्तों, welcome to our channel. तो फाइनली आप लोगों की क्लासेस तो स्टार्ट हो चुकी हैं। आज है हमारा क्लास नंबर टू, मतलब टारगेट डे टू। और मैं आप लोगों को विश्वास दिला रहा हूं, जो भी स्टूडेंट इन टारगेट्स को कंप्लीट कर लेगा, देखिए टारगेट्स हम देते हैं, इसको आप जहां से मन करे वहां से कंप्लीट करिए। बाकी मैं टेलीग्राम ग्रुप के अंदर आप लोगों को एक एक चीज की जो वीडियो का लिंक है वो मैं आप लोगों को सजेस्ट करता हूं, जो बेस्ट से बेस्ट है। कहने का मतलब यह है कि अगर मैं खुद भी कराऊं तब भी हो सकता है कि उससे बेस्ट चीजें ना करा पाऊं, इसलिए आप उन चीजों को देखिए। एक बात और याद रखिए, जो स्टूडेंट्स गलती करते हैं, देखिए आप, मैंने देखा है स्टूडेंट्स को, वो जी डी का मैथ पढ़ने कहीं और जा रहे हैं, ग्रुप डी का मैथ पढ़ने कहीं और जा रहे हैं, और यूट्यूब पर क्लासेस भी ऐसी ही चल रही है, जी डी की क्लासेस अलग, ये तो सही है उनकी तो भाई क्लासेस उनको चलानी है, लेकिन आप लोगों को ये होना चाहिए कि मुझे एक बार चैप्टर कंप्लीट करना है, और वो चाहे जी डी का हो, ए एल पी का हो, जे ई का हो। आपको क्या लग रहा है कि मैंने जैसे इतने एग्जाम क्लियर किए तो क्या सारे एग्जाम्स के लिए मैंने अलग अलग मैथ पढ़ा होगा? नहीं, एक ही बार मैथ पढ़ा और उसी के थ्रू सारे एग्जाम्स निकाल लिए। इसीलिए मैं आप लोगों से कहूंगा कि आप ये मत देखा करिए कि ये वीडियो तीन साल पुरानी है, दो साल पुरानी है। आपको बेस्ट कंटेंट मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, आपको चीज समझ आ रही है या नहीं आ रही है, ये इंपॉर्टेंट होना चाहिए। ये इंपॉर्टेंट नहीं होना चाहिए कि तीन साल पहले। अच्छा एक बात बताओ, अगर तीन साल पहले राष्ट्रपति पे विकास दिव्य कीर्ति जी ने कोई स्पीच दी है या उन्होंने कोई लेक्चर शूट किया है तो क्या वो आज बेकार हो गया होगा? आपको ये पता होना चाहिए यू पी एस सी में उनके ऑप्शनल तक के बच्चे पिछले सात सात साल पुराने लेक्चर से अभी तक पढ़ रहे हैं और वो क्लियर भी कर रहे हैं। तो आप लोग इन चीजों को मत देखा करिए कि जो आज आएगी वही थी। अगर मैं जल्दी जल्दी में आज एक लेक्चर शूट करके आपको दे दूं और एक लेक्चर मैंने छह महीने पहले बहुत अच्छे से शूट किया हुआ है, तो आप लोगों को डिफरेंस तो पता है ना, छह महीने पहले उस चीज पे मेहनत की गई है, तो आप उस मेहनत को यूटिलाइज करिए। ना सिर्फ मैं अपने लिए बोल रहा हूं, बल्कि किसी भी यूट्यूब चैनल की अगर वीडियो बेस्ट है जो हमने आपको सजेस्ट किया है, then आप उससे अपने सिलेबस को कंप्लीट करने की कोशिश करिए। ये मत सोचिए कि ये तो भैया दो साल पुरानी वीडियो है। हम यहाँ पे खड़े हैं तो आपको भी पता होना चाहिए कि भाई आपको बेस्ट से बेस्ट चीज सजेस्ट की जाएगी। तो गाइज आज जल्दी से ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। फिलहाल मैं आप लोगों को बता दूं, जो लोग भी ए एल पी जे ई वाले बैच में आना चाहते हैं वो लोग ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि आप लोगों ने कल टारगेट टेस्ट लगाया होगा या आज टेस्ट लगाओगे। अगर नहीं लगाया है तो जाके V I P Guruji official application पे एक बार टेस्ट लगाओ, आपको पता चलेगा कि टारगेट कंप्लीट करने के साथ साथ टेस्ट लगाना आप लोगों के लिए कितना ज्यादा कंपलसरी है। आप टेस्ट लगाएंगे टू फिफ्टी वन में, आप लगभग आपके पास सेवन टू नाइन मंथ की वैलिडिटी होती है अगर सिर्फ टेस्ट लगाते हैं। अदरवाइज आप लोग फाइव नाइन नाइन में पूरी की पूरी गाइडेंस आप लोगों के पास रहेगी, जिसमें हम टेलीग्राम ग्रुप में आपको टाइम टू टाइम अपडेट भी देंगे, सारी चीजें आप लोगों के पास रहेंगी। फिलहाल अब चलते हैं डायरेक्ट हम आ, आप लोगों के टारगेट की ओर कि आपका टारगेट क्या है। तो बैक स्टेज पे मैंने ये ओपन किया हुआ है, तो जल्दी से ये ओपन कर लेते हैं। ये आ गया आपका टारगेट डे टू। ठीक है गाइज, तो I hope कि आपने टारगेट डे वन बहुत अच्छे से कंप्लीट किया है और टेस्ट में अगर अभी तक नहीं दिया है और अब देने वाले हैं तो हंड्रेड परसेंट मार्क्स गेन करने की पूरी कोशिश करनी है, जिससे कि आप बहुत अच्छा स्कोर कर पाएं एग्जाम में भी।
गाइज। तो आप लोगों की अगर मैं बात करूं तो स्टैटिक जीके और करंट जीके में आप लोगों के लिए आज जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो फरवरी इंपॉर्टेंट डेज जो कभी चेंज होने वाले नहीं है, और एक इंपॉर्टेंट डेज से रिलेटेड क्वेश्चन आप लोगों को मिलता ही मिलता है। दूसरा है टेन न्यू इंपॉर्टेंट बुक्स। ये जो इंपॉर्टेंट बुक्स हैं न्यू वाली, जो अगले एक साल में पुरानी नहीं होंगी, वो वाली चीजें आप लोगों को दी जाएंगी। अगला है दस important players and their state, मतलब आपको दस खिलाड़ियों की स्टेट पता होनी चाहिए और वो कौन से खेल से संबंधित है ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। अब आप सोच रहे हो कि भैया ये तो सब पुरानी ही चीज़ें हैं, तो मेरे भाई कुछ भी नया नहीं होता है, पढ़ना तो सब पुराना ही है। क्या अब जो नीरज चोपड़ा से रिलेटेड चीज़ें तुमने पहले पढ़ी थी, क्या आप वो नहीं पढ़ोगे? भाई जो चीज़ फेमस है वो तो पढ़नी ही पड़ेगी। फीफा वर्ल्ड कप देख लो, अगर फीफा वर्ल्ड कप में किसी बंदे ने बहुत अच्छा पहले परफॉर्म किया था और उसने अभी परफॉर्म किया तो क्या आप उसको नहीं पढ़ोगे? लेकिन कुछ बच्चों को ये बोरिंग लग रहा होगा, कुछ बच्चों को लग रहा होगा अरे भैया ये सब तो हमने पढ़ रखा है, ये सब तो हमने पढ़ रखा है। ये पता है किसकी वाली बात है? ये वही वाली बात है जब खरगोश की और किसकी दौड़ हुई थी, समझ आ रही है ना? तो सेम हाल आप लोग कर रहे हो कि ये जो खरगोश हैं जो धीरे धीरे इस चीज को कंप्लीट करते चले जाएंगे, ये लोग भी आपसे आगे निकल जाएंगे बाद में, और आप लोग कहोगे कि भैया यार हमारा तो काम हुआ ही नहीं। इसलिए मैं आप लोगों से कह रहा हूं कि चीजें आप धीरे धीरे कवर करते चलिए, चाहे आप एक ही घंटा लगाइए टारगेट्स कंप्लीट करने में, लेकिन उस टारगेट को कंप्लीट करिए, अचीव करिए, लिखिए, क्योंकि ये एएलपी लेवल की चीजें चल रही हैं तो थोड़ी डिफरेंट भी हैं। ऐसा हो सकता है कि आपने दस चीजें पहले से आती हो तो दो चीजें लिख लीजिए बस, जो आपकी दो अलग से आई हैं। ठीक है गाइज, अब यहाँ पे बात करते हैं स्टैटिक एंड करंट की। टू the point में बात कर रहा हूं, ये वाली बात हो गई है। रिमेनिंग सीईओ, देखिए पहले तो मैंने आप लोगों को जो सीईओ दिए हैं वो आप लोगों के सीईओ वो वाले हैं जिनमें आप लोगों को क्या करना है, जो सीईओ इंपॉर्टेंट है, इंडियन ओरिजिन के हैं, मैंने मार्क करके आप लोगों को दिए कि वो वाले तो आप लोगों को रटने ही हैं। उसके अलावा कंपनियों के सीईओ भी पूछे जा सकते हैं, इसलिए आप अगर रटना चाहें तो रट सकते हैं। नेक्स्ट है आईपीएल, जो पंद्रहवां आईपीएल आप लोगों के लिए हुआ है, मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा। अगर अगले एक साल के अंदर एग्जाम होता है तो आप लोगों के लिए ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, और अगर उससे अगले साल भी एग्जाम होता है तब भी आप लोगों के लिए इसमें से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, इसलिए फिफ्टींथ आईपीएल आप लोगों का कंप्लीट होना चाहिए। आगे हम डांस भी देना शुरू करेंगे, या इसमें मैं इंक्लूड कर देता हूं पांच आप लोगों के लिए डांस कंप्लीट करने हैं, ठीक है, क्योंकि डांस से रिलेटेड बहुत ज्यादा क्वेश्चंस टीसीएस आज भी पूछ रहा है लगातार। अगर क्वेश्चंस आप देखोगे जो अभी एग्जाम्स चल रहे हैं, सीपीओ वगैरह के एग्जाम चल रहे थे, उसमें वो लगातार क्वेश्चन पूछ रहा था। ठीक है गाइस, बात करें हम साइंस की, तो साइंस में आप लोग देखिए, आप लोगों के लिए डाला है ऑल सीजीएस यूनिट्स। आप कहोगे भैया ये तो चीज कल भी थी, हाँ कल थी, लेकिन अगर आज की मैं बात करूं तो आज उससे डिफरेंट क्या है, तो डिफरेंट ये है कि पहले आप लोगों को पता है कि आपने डे वन में देखा होगा तो सारी की सारी चीजें आपसे याद नहीं हुई होंगी, लेकिन आज दोबारा से वही पेज आप लोगों को दिया जाएगा जिससे कि आप उसकी जो यूनिट्स हैं उनको अच्छे से याद कर सको।
तो क्योंकि बहुत सारी यूनिट्स थी तो सबसे पहले मैंने सी जी एस डाला है, क्योंकि कल जो आप लोगों ने यूनिट्स देखी वो एस आई और एम के एस याद हुई होंगी, क्योंकि सी जी एस यूनिट थोड़ी सी डिफरेंट होती है। तो आज आप लोग सी जी एस यूनिट पे बात करेंगे और उसी पेज से आप अपनी सी जी एस यूनिट्स को कंप्लीट करेंगे। ना सिर्फ यूनिट्स बल्कि इनकी डायमेंशंस भी आज आप लोगों को करनी है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो पांच साइंटिस्ट, जैसे कल आप लोगों ने पांच साइंटिस्ट किए, उससे आगे के आप पांच साइंटिस्ट करेंगे। नेक्स्ट टेन आविष्कार करेंगे। अभी मैथ्स में मैं ट्रायंगुलर नंबर वाली चीजें भी आप लोगों को समझाऊंगा। उससे आगे आप लोगों को दस केमिकल फॉर्मूलाज करने हैं और उसके अलावा अदर इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स, जैसे तीस तक आप लोगों ने पहले इंपॉर्टेंट एलिमेंट कर लिए थे, अब उससे आगे के तीस वो उससे आगे के जो भी दस पंद्रह एलिमेंट्स बचे हैं उनको आप लोगों को कंप्लीट करना है। दस की घातों के यूजेस के बारे में पढ़ेंगे कि दस की घातों के कैसे यूज होते हैं। दस उपकरण एवं उनके कार्य आप लोग करोगे कि कौन से उपकरण का, जैसे गैल्वेनोमीटर का क्या काम होता है, टैकोमीटर का क्या काम होता है, पायरोमीटर का क्या काम होता है। इस तरह से आप लोगों को दस उपकरण और उनके कार्य के बारे में पता करना है। उसके अलावा क्लास नाइन्थ की जो एन सी ई आर टी है उसका चैप्टर नंबर जो एट है मोशन वाला, उसके हाफ चैप्टर को आप लोग कंप्लीट करेंगे। मैं आप लोगों को एन सी ई आर टी की पी डी एफ भी दूंगा, उसके साथ साथ आप लोगों को लेक्चर भी दूंगा। ये लेक्चर आप लोगों को एप्लीकेशन पे भी मिल जाएगा, यूट्यूब पे मिल जाएगा, वो मैं आप लोगों को दे दूंगा। ठीक है गाइज, ये आप लोगों को चीज कंप्लीट करनी है। इसके अलावा भी मैं आप लोगों से कहूंगा कि आपके ऊपर बिल्कुल कोई दबाव नहीं है। अगर आपको बेस्ट लेक्चर मिलता है किसी भी टीचर का, आप वहां से उस चीज को कंप्लीट करिए। बस ये आप लोगों को कंप्लीट करना है। मेरा एकमात्र उद्देश्य है कि आप लोगों का सिलेबस कंप्लीट होना चाहिए। तो ये हो गया आप लोगों का। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो आप लोगों की आ जाती है मैथ्स। ठीक है, तो मैथ्स में अगर आप बात करेंगे तो मैथ्स में मैंने सबसे पहले नंबर पर डाला है आपके सामने ट्रिपलेट नंबर या पाइथागोरियन ट्रिप ट्रिपलेट। ठीक है, पाइथागोरस के ट्रिपलेट भी बोलते हैं, ट्रिपलेट नंबर भी बोलते हैं। तो सबसे पहले आप लोगों को कुछ ट्रिपलेट नंबर याद होने चाहिए, जिससे कि आप जब ट्रिगोनोमेट्री के क्वेश्चन सोल्व करो, ठीक है, या आप ज्योमेट्री में भी क्वेश्चन सोल्व, वो ज्योमेट्री कर रहा हूं, ट्रिगोनोमेट्री में क्वेश्चन सोल्व कर रहे हो, सीरीज कर रहे हो या बाकी कोई क्वेश्चंस कर रहे हो, तो उसमें आपको एकदम से पता चल जाए कि हाँ यार ये वाली जो चीज है ये तो क्या है, ट्रिपलेट नंबर का क्वेश्चन है। तो ट्रिपलेट नंबर से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस आते भी हैं और उनसे रिलेटेड चीजें पूछी जाती रहती हैं, इसलिए आपको ट्रिपलेट नंबर पता होना चाहिए, पहले याद भी होने चाहिए। इसी तरीके से आप लोगों के लिए ट्रायंगुलर नंबर और स्क्वायर नंबर, ये जो चीजें हैं, ट्रायंगुलर नंबर का कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और पिछली बार बहुत ज़्यादा इससे रिलेटेड क्वेश्चंस शिफ्टों में पूछे गए थे, तो आपको ट्रायंगुलर नंबर पता होना चाहिए। इसके अलावा डेसिमल नंबर्स का एडिशन, सब्सट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन वगैरह ये आप लोगों को करना आना चाहिए कि भाग कैसे होती है दशमलव भिन्नों की, दशमलव भिन्ने हैं या दशमलव से रिलेटेड जो भी हैं, जोड़ना घटाना, ये वाली चीजें आप लोगों को पता होनी चाहिए, जो आप लोगों के कहां पे मिल जाएंगी, ये आपके आर एस अग्रवाल में भी मिल जाएंगी, जो हम आप लोगों को प्रोवाइड करवा देंगे।
ठीक है गाइज, इसके अलावा नंबर सिस्टम के all examples of R S Agarwal, तो आप अपनी आर एस अग्रवाल की बुक ओपन करेंगे, उसमें जो नंबर सिस्टम का बेसिक समझाया गया है वो वाली चीजें, प्लस उसके जो जितने भी आ, एग्जाम्पल्स हैं वो आप लोगों को करने रहेंगे। एक बात मैं आप लोगों को बता दूं, हम जब चीजें कराएंगे तो आप लोग देखोगे कि भले ही वो मैंने स्लाइड पर लिखे हुई हैं, लेकिन वो चीजें यही सब होंगी जो आप लोग बुक से करोगे, लेकिन कुछ कारणों की वजह से डायरेक्ट बुक से पढ़ाना उचित नहीं है, क्योंकि कॉपीराइट स्ट्राइक वगैरह बहुत ज़्यादा लग रही हैं, इसलिए हमें थोड़ा सा सचेत रहना पड़ता है। तो हम लोग अपनी स्लाइड पर लगा के पढ़ाएंगे और वही चीज़ें होंगी सब कुछ, इसलिए आप बिल्कुल भी ये आप लोग बेझिझक रहिएगा कि जितनी चीज़ें हम आप लोगों को देंगे वो सारी की सारी चीज़ें टू the point और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से होंगी, उससे बाहर की चीजें मैं नहीं कराऊंगा। इसीलिए मैं जब लेक्चर दूंगा, चाहे किसी भी चैप्टर का दूंगा, तो वो अपने आप में परिपूर्ण होगा, फिर आप लोगों को कुछ करने की जरूरत नहीं है। इसलिए मैं जल्दबाजी में लेक्चर नहीं दूंगा। मैं जो भी लेक्चर्स दूंगा, चाहे मैं मोशन का दूं, कोई भी दूं, अभी तो आप पुराना वाले लेक्चर्स दे सकते हैं, लेकिन या आप किसी भी यूट्यूब चैनल का देख सकते हैं, लेकिन मैं धीरे धीरे एक एक चैप्टर की पूरा, क्योंकि उसमें टाइम लगेगा, मैं आप लोगों को एनिमेशन के थ्रू वो वाली चीज़ें समझाऊंगा और वो फिर आप लोगों के यूट्यूब में जाके डल जाएगा या फिर आप लोगों की एप्लीकेशन में जाके डल जाएगा, जिससे आप कंप्लीट कर पाएंगे। और ऐसे लगभग दस से बारह ही चैप्टर हैं आप लोगों के, जो बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग में आप लोगों की जो फिजिक्स कंप्लीट हो जाएगी उससे ठीक इसी तरीके से। तो ये जो चैप्टर्स आएंगे ये जल्दबाजी में नहीं आएंगे, इन पे काम होगा पहले ढंग से, फिर आप लोगों के पास वो लेक्चर्स पहुंचेंगे, जिससे आप लोगों को भी मजा आए। तो अभी आप जैसा मन करता है वैसे कंप्लीट कर सकते हैं। बात करते हैं रीजनिंग की, तो गाइज ये आप लोगों के लिए यहाँ पे दिया है मैंने नंबर सीरीज का बेसिक्स। नंबर सीरीज के बेसिक्स आप लोगों को कंप्लीट करने हैं, कोडिंग डिकोडिंग कंप्लीट करनी है और एनालॉजी एंड सिमिलैरिटी कंप्लीट करनी है। देखिए जिस तरह से ये एनालॉजी एंड सिमिलैरिटी के जो मैं चीजें दूंगा सिर्फ वो कंप्लीट करना है, सारा नहीं करना है। कोडिंग डिकोडिंग का भी बेसिक्स आप लोगों को कंप्लीट करते चलने हैं। आप ये मत समझना कि पूरा कोडिंग डिकोडिंग एक ही दिन में निपटाना है, तभी ये जो चैप्टर्स चल रहे हैं ये थोड़े थोड़े करके चल रहे हैं। एनालॉजी और सिमिलैरिटी तो लगभग दो तीन दिन और दो तीन दिन के टारगेट्स में और चलेगा, क्योंकि उसमें बहुत सारी चीजें होती हैं। तो अभी आप लोगों को ये वाली चीजें करनी है। आप देख सकते हैं, आप धीरे धीरे आप लोगों का जो सिलेबस है वो निपटता चला जाएगा, आप लोगों को पता भी नहीं चलेगा। तो गाइज चलिए फिर ये आप लोगों के टारगेट्स थे जो आप लोगों के टारगेट कंप्लीट होते हैं। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो गाइज बहुत ज़्यादा सही तरीके से आप लोगों के लिए टेस्ट बनाए जा रहे हैं। अगर आप टारगेट देने के बाद टेस्ट दे देते हैं तो आप निश्चित तौर से ये मानिए कि वो वाला जो टॉपिक है आप लोगों का लगभग लगभग तैयार हो जाएगा, और नहीं भी होगा तो आपका जो क्वेश्चन है जैसे ही वो गलत होगा आप उसे दोबारा पढ़ने की कोशिश करोगे तब वो आप लोगों का क्लियर हो जाएगा। इसलिए आप टेस्ट जरूर से जरूर दीजिए, कम से कम अभी तो फ्री ऑफ कॉस्ट टेस्ट है, target day one two थ्री। तो आप जरूर से जरूर इन टेस्टों को दीजिए, अपने दोस्तों के साथ वीडियोस को शेयर कर सकते हैं। जो लोग एएलपी की, जेई की आगे तैयारी कर रहे हैं, मतलब कोई भी ऐसा एग्जाम जो आगे पांच महीने में, तीन महीने में आने वाला है, उस एग्जाम के लिए आप टारगेट्स फॉलो कर सकते हो जिनमें ये चारों सब्जेक्ट आते हैं। चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आप लोग अपना ख्याल रखिएगा, क्योंकि अभी थोड़ा मैं जल्दी में हूं इसलिए आप लोगों को दे रहा हूं। बाकी इन डेप्थ बातें अगली वीडियो में होंगी आप लोगों के साथ। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ख्याल रखिएगा, टेक केयर।